तो बुद्ध से पहले जितने धम्मिक लोग थे या जो धम्म को माना करते थे, क्योंकि धम्म जो शब्द है, जो धम्म शब्द है वो पुराना है। वो ऐसा नहीं है कि सिद्धार्थ गौतम ने डिस्कवर किया हो या सिद्धार्थ गौतम ने बुद्ध बनने के बाद में धम्म शब्द नया बनाया हो, ऐसा नहीं है। धम्म शब्द पहले से ही है, क्योंकि जब मनुष्य की चेतना जागी तो मनुष्य ने अपनी बातों को कहने के लिए, सामाजिक बातों को कहने के लिए, रोज़मर्रा की बातों को कहने के लिए, जो उसके शरीर के अंदर होता है उनको कहने के लिए और जो उसके मन के अंदर चलता है उसको कहने के लिए, जो भाषा यानी जो आवाज़ उसकी डेवलप हुई और जो आवाज़ उसने बनाई, उसमें आवाज़ की अलग-अलग तरंगें बनाकर उसने कुछ शब्द बनाए, शब्द बनाए। उन शब्दों के अर्थ उस समय उस समय के हिसाब से आने लगे। तो ये सारा का सारा जो काम चलता था पूरी दुनिया में कि मनुष्य कैसे चलता है, जीव जंतु कैसे चलते हैं, पेड़ पौधे कैसे चलते हैं, सूरज कैसे निकलता है, पृथ्वी यानी पृथ्वी कैसे चलती है, वायु कैसे चलती है, जल क्या है, जंगल क्या है, जीव जंतु क्या है, मौसम क्या है, पहाड़ क्या है, इन सबको कैसे चलता है, कैसे नहीं चलता है, उसका आपस में जब लोगों ने भाषा बनानी शुरू करी और भाषा पे बात करने लगे तो ये शब्द दो शब्दों से मिलकर बना, धय और मय से। और पुरानी भाषा में जब दो शब्दों को जोड़ा जाता था तो आखिरी वाले शब्द का आधा हिस्सा उसमें जोड़ लिया जाता था। जैसे व और ड को जोड़ेंगे तो वन हो गया, जैसे चे और क को जोड़ेंगे तो चक हो गया, वैसे ही ध और मैं को जोड़ेंगे तो धम्म हो गया। धम्म नहीं बोला।